Hello guys welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम OS मॉड्यूल और शेड्यूल मॉड्यूल के बारे में और भी चीज़ देखेंगे। जैसे लास्ट वीडियो में मैंने आपको इसको इंपोर्ट कैसे करना है, फाइल को कॉपी कैसे करना है, मूव कैसे करना है, रीनेम कैसे करना है, ये सारी चीज़ें बता दी है। तो आपने अभी तक लास्ट वीडियो नहीं देखा है तो पहले जाके देख लीजिए, जिससे आपको बेहतर तरीके से इस वीडियो में जो चीज़ बताऊँगा समझ में आएगा। तो इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, जैसे कि इस फोल्डर के अंदर कुछ फाइल्स है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस फोल्डर के अंदर जो भी फाइल है, ये कौन सी कौन सी फाइल है, जैसे वीडियो की फाइल है तो वो हमें प्रिंट कराना आउटपुट में, म्यूजिक की फाइल है वो हमें प्रिंट कराना आउटपुट में, या फिर डॉक्यूमेंट की फाइल है वो हमें प्रिंट कराना आउटपुट में। तो वो चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और हम एक अलग अलग फोल्डर क्रिएट करेंगे और सारे फाइल को सेपरेट भी कर देंगे। जैसे म्यूजिक की फाइल है तो म्यूजिक के फोल्डर में, वीडियो की फाइल है वीडियो के फोल्डर में, और डॉक्यूमेंट की फाइल है डॉक्यूमेंट के फोल्डर पर। ये सारी चीज़ें हम OS और शेड्यूल मॉडल के थ्रू करेंगे। तो इधर मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, इसको सबसे पहला जैसे कि म्यूजिक की फाइल को हमें प्रिंट कराना है तो सभी फाइल का एक एक्सटेंशन होता है। एक्सटेंशन क्या होता है, जैसे मैं इसका प्रॉपर्टी दिखाता हूँ तो इधर डॉट डब्ल्यू ए वी, तो म्यूजिक का फाइल होता है एम पी थ्री होता है, डॉट डब्ल्यू ए वी होता है, और भी दूसरे दूसरे अलग अलग एक्सटेंशन होते हैं। तो ये एक्सटेंशन के थ्रू हम सेपरेट करेंगे फाइल को। और इधर जो कि वीडियो का फाइल है इसका मैं आप देख सकते हो dot M P four extension, और इधर आप देख सकते हो डॉक्यूमेंट का फाइल का जो Notepad रहता है उसका dot T X T extension होता है, जो वर्ड के फाइल रहता है उसका डॉट डॉक्यूमेंट होता है, जो पी डी एफ के फाइल होता है उसका डॉट पी डी एफ एक्सटेंशन देखने को मिलता है। तो ये मैं आपको पी डी एफ का भी दिखा देता हूँ, ये प्रॉपर्टी पे क्लिक करके तो आप देख सकते हो डॉट पी डी एफ लिखा हुआ है। तो इसके हेल्प के थ्रू हम जो कि फाइल को सेपरेट करेंगे। तो इसे मैं मिनिमाइज कर देता हूँ और इधर मुझे सबसे पहले एक्सटेंशन प्रिंट करने पड़ेंगे, तो मैं एक्सटेंशन पेस्ट कर देता हूँ। तो ऑडियो का एक्सटेंशन, डॉक्यूमेंट का एक्सटेंशन और वीडियो का एक्सटेंशन ये मैंने पेस्ट कर दिया। तो मोस्ट ऑफ द टाइम यही एक्सटेंशन हमारे कंप्यूटर में यूज़ किए जाते हैं, और आप नेट पे सर्च करोगे तो बहुत सारे ऑडियो के एक्सटेंशन, डॉक्यूमेंट के, वीडियो के एक्सटेंशन आपको देखने को मिल जाएंगे। अब इधर आप देख सकते हो, इधर सबसे पहले मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा OS और शटल मॉडल्स को। तो इंपोर्ट OS और कॉमा बाद में फिर शटल मॉडल्स, तो ये दोनों मॉडल्स को मैंने इंपोर्ट कर लिया। अब उसके बाद में हमें फाइल सेपरेट करना, तो फॉर एग्जांपल मुझे म्यूजिक की फाइल को सेपरेट करना, तो जितने भी म्यूजिक की फाइल है वो सारी हमारे आउटपुट में लिस्ट फॉर्मेट में आ जाए। तो इसके लिए हमें पाथ चाहिए रहेगा और एक्सटेंशन चाहिए रहेगा। तो पाथ हम यूजर से एंटर करा देंगे और एक्सटेंशन हम इधर से खुद इंपोर्ट कर देंगे। तो पाथ के लिए मैं इधर लिखता हूँ एंटर, और उसके बाद में फिर पाथ नाम का वेरिएबल क्रिएट करता हूँ, और इधर मैं यूजर से इंपोर्ट कराऊंगा तो इधर इंपोर्ट को यूज़ करेंगे और इधर लिखूंगा एंटर द पाथ, ये मैंने लिखा। उसके बाद में फिर हम एक फंक्शन क्रिएट कर लेंगे। आप फॉर लूप भी यूज़ कर सकते हो, पर मैं डायरेक्ट आपको फंक्शन क्रिएट करके दिखा दूँ जिससे आपको इजी पड़ेगा। तो इधर मैं डिफाइन लिखता हूँ, डिफाइन लिखने के बाद मैं लिखता हूँ सेपरेट। तो हम सेपरेट कर रहे हैं, अलग अलग फाइल को सेपरेट कर रहे हैं, तो सेपरेट फाइल ये नाम से मैं फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ। इसके अंदर हम जो कि दो चीज़ पास करेंगे, एक फोल्डर पाथ को पास करेंगे और कॉमा लगाएंगे एक एक्सटेंशन को पास करेंगे। तो एक्सटेंशन ये मैंने दो चीज़ पास कर दी जो कि हम इनपुट में डालेंगे। अब इसके बाद में फिर आपको इधर एक्सटेंशन फाइंड करने के लिए सबसे पहला फॉर लूप लगाना पड़ेगा, क्योंकि पाथ के अंदर कितनी फाइल है वो सबसे पहले फाइंड करनी पड़ेगी। इसके बाद में उसके अंदर से जो जो म्यूजिक की फाइल है वो हम फाइंड करेंगे। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे फॉर फाइल इन फोल्डर।
ये देख सकते हो फ़ाइल इन फोल्डर सबसे पहले मैंने लिखा, उसके बाद में इन OS को यूज़ करके O S dot list directory, list directory जो कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया हुआ है। उसके बाद मुझे फाइल इन फोल्डर, तो कौन से फोल्डर के अंदर से मुझे फाइल फाइंड करनी है, तो फोल्डर पाथ के अंदर से, तो ये मैंने फोल्डर पाथ जो कि मैंने ऊपर क्रिएट किया हुआ है, तो इसके अंदर से अब हमारे जितने भी फाइल है सारे फाइल इन फोल्डर के अंदर एक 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 फॉर लूप के थ्रू आते रहेगा। अब हमें फाइंड करना है एक्सटेंशन, तो एक्सटेंशन कैसे फाइंड करेंगे, तो इधर मैं वापस से लगाऊंगा फॉर फाइल एक्सटेंशन, और उसके बाद में ये किधर से हमें मिलेगा इन, आप देख सकते हो जो कि हमारा ये एक्सटेंशन नाम का मैंने ऊपर क्रिएट किया, तो इसके अंदर से हम गेट करेंगे तो एक्सटेंशन, तो ये मैं लिख देता हूँ एक्सटेंशन। अब हमें फाइल का एक्सटेंशन भी मिल गया और फाइल का जो कि एक एक फाइल भी हमें मिल गई है। अब इसके बाद में हम इधर कॉलम लगा देंगे, कॉलम लगाने के बाद में इफ़ यूज़ करके, इफ़ इफ़ लगाने के बाद में हम फाइल इन फोल्डर, तो ये देख सकते हो जो फाइल इन फोल्डर, इस फोल्डर के अंदर जो भी फाइल है उसको देखेंगे कि जो एक्सटेंशन हमें चाहिए वो है कि नहीं। तो इसके लिए मैं इधर लिखूंगा file, file in folder dot end with, तो आपको समझ में नहीं आता रहेगा तो ये कोड को मैं लिख के आपको प्रॉपर तरीके से समझा देता हूँ। एंड विथ, उसके बाद में फिर हम लिखेंगे फाइल एक्सटेंशन, फाइल एक्सटेंशन, ये मैंने फाइल एक्सटेंशन लिख दिया है। और उसके बाद में फिर हमें इधर जो कि एक न्यू लिस्ट क्रिएट करना पड़ेगा, क्योंकि उसके अंदर मुझे म्यूजिक की फाइल फाइंड करना है, तो म्यूजिक की फाइल की सभी लिस्ट आ जाएगी, तो वो मुझे अपेंड करनी पड़ेगी। तो इधर मैं क्रिएट करता हूँ एक new file list equal to, ये देख सकते हो मैंने ब्लैंक लिस्ट क्रिएट कर ली। अब इसके अंदर हम जो भी फाइल लेंगे सारे को अपेंड करा देंगे। तो इधर मैं कॉलम लगा देता हूँ एंडिंग में, अब मैं इसे अपेंड करा दूँ। अपेंड कराना बहुत ही सिंपल है, new file list dot append method को यूज़ करके पैरेंथेसिस लगाएंगे। पैरेंथेसिस लगाने के बाद में फिर हमें कौन से फाइल को इसके अंदर अपेंड करना है, तो इधर लिखता हूँ फाइल इन फोल्डर, तो इसे मुझे अपेंड करना है। और उसके बाद में रिटर्न में हम कर देंगे जो हमारी न्यू फाइल लिस्ट के अंदर जो जो फाइल अपेंड हो गई रहेगी वो हमें रिटर्न करा देंगे। तो इधर मैं आपको दिखा दूँ, जैसे कि सबसे पहला एक फंक्शन क्रिएट किया, उसके अंदर फोल्डर पाथ, तो एक फोल्डर पाथ डाला हुआ, तो फोल्डर पाथ कौन सा वो मैं आपको बता दूँ, ये वाला फोल्डर पाथ है जो यूजर एंटर करेगा। उसके बाद में एक्सटेंशन, तो इधर मैं जो कि इसको ये वीडियो एक्सटेंशन को फॉर एग्जांपल मैं दे दूंगा, तो ये दो चीज़ें से मिल गया। तो सबसे पहला एक ये लिस्ट हमने क्रिएट की हुई ब्लैंक वाली, जिसके अंदर हमें जो फाइल फाइंड करके ऐड करना है, उसके बाद में ये रिटर्न करा दिया। अब इधर आप देख सकते हो for file in folder in O S list directory, तो इस पाथ के अंदर ये पाथ आप दिख रहा है, ये पाथ के अंदर सभी फाइल है, सभी फाइल एक एक करके है ना फाइल इन फोल्डर के अंदर जाएगा। उसके बाद में फाइल एक्सटेंशन डॉट एक्सटेंशन, तो ये क्या होगा, इधर आप देख सकते हो, इधर मैंने कौन सा एक्सटेंशन डाले हुए, ये वाला एक्सटेंशन डाले हुए, आप देख सकते हो वीडियो वाला, video M P four three G P. तो इधर जो कि M P four three G P सारी एक एक इस फाइल एक्सटेंशन के अंदर जाएगा। और हमें कौन सा चाहिए, जो वीडियो के फाइल है वही वाले चाहिए। इधर आपको देखने को मिलेगा, इधर म्यूजिक के भी फाइल है और डॉक्यूमेंट के भी फाइल है, पर इसके अंदर हम कौन से कौन से लेंगे, सिर्फ जो M P four three G P जो जो वीडियो के फाइल है वो सारे एक्सटेंशन इसके अंदर आ जाएंगे।
इधर वो कैसे आएगा, जैसे आप देख सकते हो if file folder dot end with file extension, तो इधर आप देख सकते हो एंड विथ फाइल एक्सटेंशन, तो इधर जो कि इसके अंदर कौन से कौन से M P four, three G P, O G, A V V, A V I, तो ये जो भी एक्सटेंशन है तो ये वाले देखेगा कि ये है कि नहीं, तो सारे देखेगा, ये चेक करेगा एंड विथ, तो ये एंड रहेगा, मतलब एम पी फोर से जो जो एक्सटेंशन एंड होगा वो सभी फाइल का नाम, मतलब जो ये वीडियो के फाइल है, ये वीडियो का दो फाइल ही है, तो ये दोनों फाइल के नाम जो कि हम अपेंड करा देंगे न्यू फाइल लिस्ट के अंदर। तो ये देख सकते हो dot append file in folder, तो ये सभी फाइल जो जो एक एक फाइल एक्सेस किए हुए वो सभी को जो कि आप देख सकते हो वज़ीरएक्स दो, दो ये फाइल आएगी, तो सभी को हम अपेंड करा देंगे न्यू फाइल लिस्ट के अंदर। उसके बाद में इसे मैंने रिटर्न कर दिया, रिटर्न मतलब हमारा प्रिंट हो जाएगा। अब मैं इसे रन करके दिखाता हूँ तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा। तो इधर मैं लिखता हूँ प्रिंट, और उसके बाद में पैरेंथेसिस, उसके बाद में हमारा फंक्शन का नाम, तो इधर मैं लिखता हूँ सेपरेट फाइल, उसके बाद में पैरेंथेसिस, उसके बाद में मुझे पाथ एंटर करना है, तो ये यूजर से एंटर करेंगे, तो एंटर पाथ, उसके बाद में कॉमा लगा, तो कॉमा लगाने के बाद में फिर क्या है, हमें एक्सटेंशन बताना है। अब मैं वीडियो एक्सटेंशन को ले लेता हूँ, इधर मैं पेस्ट कर देता हूँ, ये मैंने पेस्ट कर दिया। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो इधर मैं लिखता हूँ python और उसके बाद में मेरे फाइल का नाम 107 और एंटर मारता हूँ। तो आप देख सकते हो सबसे पहला पूछा है कि एंटर पाथ, तो ये वाला पाथ जैसे देख सकते हो इसे मैं कॉपी करता हूँ, कॉपी करने के बाद में फिर इधर मैं पेस्ट कर देता हूँ और अब मैं एंटर करता हूँ। तो जैसे मैं एंटर करूँगा तो आप देख सकते हो दो ही हमारे वीडियो फाइल है, जो कि आप देख सकते हो एक विजरिक्स को दिखा देता हूँ, इधर देख सकते हो ये दो हमारा वीडियो फाइल है, वी एल सी फोल्ड, ये वी एल सी के अंदर आपको दिखती रहेगी वो 69 फंक्शन इनसाइड, और आप देख सकते हो विजरिक्स दो ये वीडियो फाइल आपको देखने को मिल रही है। अब ये कैसे देखने को मिल रही है, क्योंकि इधर मैंने वीडियो का एक्सटेंशन डाला हुआ है तो उससे वीडियो के फाइल फाइंड करके दे रहा है। और फॉर एग्जाम्पल मैं इधर है ना ऑडियो का एक्सटेंशन डाल देता हूँ, इधर मैं इसे कॉपी करता हूँ, कॉपी करने के बाद मैं इधर मैं पेस्ट करता हूँ, ये मैंने पेस्ट किया, पेस्ट करने के बाद में मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो जितने भी ऑडियो की फाइल रहेगी वो सारी की सारी प्रिंट हो जाएगी। मैं एंटर मारता हूँ तो आप देख सकते हो एंटर पाथ, और उसके बाद में ये पाथ को मैं कॉपी कर लेता हूँ इधर से और इसे मैं पेस्ट कर देता हूँ और एंटर मारता हूँ। तो आप देख सकते हो जितने भी ऑडियो के फाइल है वो सारी की सारी प्रिंट हो गई, 71, 72, 72, आप देख सकते हो ये और ये। इधर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये हमारी जो कि टोटल 5 या 6 जो कि ऑडियो की फाइल है ये सारी की सारी हमारी प्रिंट हो गई। इस तरह ऑडियो, वीडियो और जो डॉक्यूमेंट की फाइल है वो सारी की सारी प्रिंट हो जाएगी। तो इतना आपको समझ में आ गया रहेगा। अब हम बात करते हैं जैसे कि आपको है ना सारी की सारी फाइल को प्रिंट कराना है, जैसे कि सबसे पहला ऑडियो की फाइल है उसे भी प्रिंट कराना है, डॉक्यूमेंट की फाइल को भी प्रिंट कराना है और वीडियो की फाइल को भी प्रिंट कराना है लिस्ट फॉर्मेट में। वो कैसे करा सकते हो, तो वो भी बहुत ही सिंपल है। तो जो आप देख सकते हो ऊपर मैंने टूपल फॉर्मेट में दिया, तो इसे हमें डिक्शनरी फॉर्मेट में सबसे पहला क्रिएट करना पड़ेगा। तो इधर मैं लिख देता हूँ डिक्शनरी एक्सटेंशन और उसके बाद में फिर इक्वल टू लगाता हूँ। इक्वल टू लगाने के बाद में जो ये चीज़ें हैं सारे को सारे को मैं इस डिक्शनरी के अंदर ले लूँगा। तो ये जो हमारी फाइल है तो आप देख सकते हो सभी को मैंने डिक्शनरी फॉर्मेट में ले लिया है और इधर आप देख सकते हो इधर हमारा की और वैल्यू में हमारा जो कि टूपल को यूज़ करके इसके अंदर जितने भी एक्सटेंशन है वो सभी को मैंने जो कि ऑलरेडी यूज़ किए हुए वो सभी को यूज़ कर लिए। अब जैसे कि सभी को मुझे प्रिंट कराना है, ऑडियो की फाइल को प्रिंट कराना है, वीडियो की फाइल को प्रिंट कराना है, डॉक्यूमेंट की फाइल को प्रिंट कराना है, वो भी बहुत ही सिंपल है। इधर मैं फॉर लूप लगाऊंगा, इधर फॉर, उसके बाद में फिर हमें जो कि की और वैल्यू का पेयर होता है डिक्शनरी के अंदर, तो वो हम चीज़ देखेंगे। तो इधर हमारा की क्या होगा, की हमारा एक्सटेंशन का टाइप होगा। बाद में फिर जैसे आप देख सकते हो ये हमारा ऑडियो का एक्सटेंशन है, तो इधर मैं लिखता हूँ की, इधर आप कुछ भी लिख सकते हो, मैं की इसके लिए लिख रहा हूँ जिससे आपको बेहतर तरीके से समझ में आए। की एक्सटेंशन और पेरेंट अंडरस्कोर लगाता हूँ, उसके बाद में लिखता हूँ मैं टाइप, उसके बाद में कॉमा लगाता हूँ, उसके बाद में हमारा वैल्यू क्या है, हमारा जो कि टूपल वैल्यू है, तो इधर मैं लिखता हूँ एक्सटेंशन, उसके बाद में अंडरस्कोर लगाता हूँ, उसके बाद में फिर हमारा जो कि टूपल के अंदर हमने वैल्यू दिया हुआ है। तो ये हमारा जो कि दो की और वैल्यू आ गया। अब इसके बाद में फिर ये फॉर लूप लगा दिया, उसके बाद में हमें किसके अंदर से फाइंड करना है, इन, और इसके बाद में जो डिक्शनरी क्रिएट की हुई एक्सटेंशन नाम से, और इधर मुझे आइटम को एक्सेस करना है, तो डॉट आइटम पैरेंथेसिस, उसके बाद में हमारा कॉलम। तो इस तरह हम डिक्शनरी के अंदर से की वैल्यू का पैर को एक्सेस करते हैं। तो आपने अभी तक डिक्शनरी की वीडियो नहीं देखे तो वो भी जाके देख सकते हो, इसके लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब मैं इधर लिखता हूँ प्रिंट, और इधर मैं लिखता हूँ फाइल, हाँ ऑल फाइल लिख देता हूँ, ऑल फाइल ये मैं लिख देता हूँ। इसके बाद में हम इसे एक्सेस करेंगे, तो जितने भी फाइल है सारों को एक्सेस करने के लिए इधर मैं फिर से लिखूंगा प्रिंट। प्रिंट लिखने के बाद में हमारा जो फंक्शन का नाम है सेपरेट फाइल, सेपरेट फाइल के बाद में फिर पैरेंथेसिस लगाऊंगा, पैरेंथेसिस लगाने के बाद में फिर हमारा फोल्डर का पाथ और एक्सटेंशन देना पड़ेगा। तो एक्सटेंशन क्या है हमारा, जो कि इधर मैंने ऊपर वैल्यू में लिया हुआ है जो कि टुपल का, और फोल्डर का पाथ जो कि यूजर से हम एंटर कराएंगे। तो इधर मैं लिखूंगा एंटर पाथ, उसके बाद में कॉमा, कॉमा के बाद में हमारा जो कि एक्सटेंशन वैल्यू एक्सटेंशन लिखा हुआ है, तो आप देख सकते हो वैल्यू एक्सटेंशन टुपल। तो ये मैंने सक्सेसफुली से दे दिया और ऊपर वाले कोड को मैं कमेंट कर देता हूँ, ये मैंने कमेंट कर दिया। और इधर आप देख सकते हो ये फंक्शन को हम यूज़ कर रहे हैं इसके अंदर, तो ये फंक्शन को मैं कमेंट नहीं करूँगा और जो चीज़ हम यूज़ करें वो सभी को कमेंट नहीं करूँगा। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो जैसे पहले के कोड को मैं क्लियर कर देता हूँ, ये मैंने क्लियर कर दिया। अब मैं एंटर मारता हूँ, एंटर मारूंगा तो आपके अंदर इसके अंदर जितने भी फाइल है सारे फाइल का अलग अलग सेपरेट में प्रिंट कर देगा। जैसे ऑडियो की फाइल है, बाद में फिर वीडियो की फाइल, उसके बाद में फिर डॉक्यूमेंट की फाइल। तो इधर मैं एंटर मारता हूँ, तो जैसे एंटर मारूंगा इधर सबसे पहले मुझे पाथ डालना पड़ेगा। तो इस पाथ को मैं कॉपी करता हूँ, कॉपी करने के बाद में इधर मैं पेस्ट करता हूँ और एंटर करता हूँ। तो आप देख सकते हो ऑल फाइल। तो सबसे पहला हमारा ऑडियो की फाइल जितनी भी सारी प्रिंट हो गई। इसके बाद में फिर हमारे डॉक्यूमेंट की फाइल है वो सारी प्रिंट हो गई, पीडीएफ है, डॉक है, टेक्स्ट है, टीएक्सटी फाइल है, जो भी वो। और उसके बाद में जो वीडियो की फाइल है वो भी हमारी सक्सेसफुली प्रिंट हो गई है। इधर आप देख सकते हो ऑडियो सबसे पहला, बाद में डॉक्यूमेंट है, बाद में वीडियो। तो इस आप देख सकते हो इसी फेस में हमारा जो कि ऑडियो, डॉक्यूमेंट और वीडियो हमारा प्रिंट हुआ है।
तो आपको समझ में आ गया रहेगा। और इधर आप चाहते हो कि जो ऑडियो की फाइल है उसे नाम भी आ जाए तो इधर आप प्लीज़ प्लस लिख सकते हो। प्लस लिखने के बाद में की एक्सटेंशन टाइप ये आप प्रिंट करा सकते हो। अब मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे मैं एंटर मारूंगा इधर मैं पाथ को पेस्ट कर देता हूँ, इधर मैं ये पाथ है इसे मैं कॉपी करता हूँ और ये पेस्ट करता हूँ और एंटर मारता हूँ। तो आप देख सकते हो all file audio extension, all file document extension, all file video extension. तो इसके बीच में थोड़ा सा स्पेस नहीं था तो इसके लिए ऐसा दिख रहा है। अब मैं सेव करके रन करता हूँ और पहले के कोड को मैं क्लियर करता हूँ और एंटर मारता हूँ। तो आप देख सकते हो इधर मैं फिर से पार्ट डालता हूँ और ये पेस्ट करता हूँ। ये मैंने पेस्ट किया, एंटर मारा तो आप देख सकते हो all file audio extension, all file document extension, all file जो भी वीडियो एक्सटेंशन, तो जितने भी वीडियो के ऑडियो के फाइल सारे के सारे प्रिंट हो गए। तो ये चीज़ आपको अब समझ में आ गया रहेगा। अब हम बात करते हैं जैसे कि ये फोल्डर के अंदर जितने भी फाइल्स हैं इन सभी फाइल को हमें अलग अलग फोल्डर में डालना है। जैसे ऑडियो के फोल्डर के अंदर ऑडियो के फाइल को डालना है, वीडियो के फोल्डर के अंदर वीडियो के फाइल को डालना है, और आप देख सकते हो डॉक्यूमेंट के फोल्डर के अंदर डॉक्यूमेंट के फाइल को डालना है। तो आप देख सकते हो ये डॉक्यूमेंट की फाइल है, तो सभी को सेपरेट करना। तो ये कोड कैसे आप लिखोगे, ये आप सेपरेट कैसे करोगे, तो ये चीज़ मैं आपको अब आगे बता देता हूँ। बहुत ही सिंपल है, ज़्यादा कुछ टफ नहीं। आप जितना प्रैक्टिस करो उतना आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा। वीडियो तो काफ़ी लोग देखते हैं, मैं भी काफ़ी वीडियो देखता हूँ, पर मैं तुरंत प्रैक्टिस करने लगता हूँ जितने भी वीडियो देखता हूँ, तो उससे हमें बेहतर तरीके से समझ में आता है और भी चीज़ें पता चलती है। जो चीज़ मैं नहीं बता पाऊँगा वो चीज़ भी आप जान जाओगे खुद प्रैक्टिस करते टाइम पे। आप हो सके मैं कभी कभार वीडियो में भूल जाऊँ या फिर वो चीज़ को समझाने में थोड़ा कन्फ्यूज़ हो जाऊँ, तो वो चीज़ भी आप बेहतर तरीके से खुद प्रैक्टिस करोगे तब आपको समझ में आ जाएगी। तो आप वीडियो के साथ में प्रैक्टिस भी करते रहिए। तो इधर मैं इस कोड को कमेंट कर देता हूँ, इधर मैं जो कि न्यू कोड लिखता हूँ। इधर ये फाइल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी प्रैक्टिस करने के लिए, तो इसका सोर्स कोड को आप यूज़ कर सकते हो और इसमें चेंजेस वगैरह मॉडिफिकेशन करके आप खुद रन करके देख सकते हो। तो इधर मैं लिखता हूँ फोर, उसके बाद में same to same key extension type और इसको ही हम यूज़ करेंगे, तो इससे ही मैं कॉपी कर लेता हूँ। ये मैंने कॉपी किया और इधर मैं पेस्ट कर देता हूँ, इसे अनकमेंट कर देता हूँ। ये मैंने अनकमेंट कर दिया। तो आप देख सकते हो सेम की और वैल्यू का जो कि हमारा पैर रहेगा। और उसके बाद में फिर हमें सबसे पहला फोल्डर का नाम क्रिएट करना पड़ेगा। तो जैसे ऑडियो की फाइल है ऑडियो फोल्डर करके मैं क्रिएट कर दूंगा, और वीडियो की फाइल है तो वीडियो फोल्डर, और जो कि हमारा डॉक्यूमेंट की फाइल है तो डॉक्यूमेंट फोल्डर करके हमें नाम क्रिएट करना पड़ेगा। तो इधर मैं लिखता हूँ फोल्डर नेम और इक्वल टू, तो की एक्सटेंशन टाइप को यूज़ करेंगे, तो की एक्सटेंशन टाइप के अंदर जो कि हमारा ऑडियो लिखा हुआ है तो इस ऑडियो को हम यूज़ करेंगे। तो इसको यूज़ करने के लिए किस तरह कर सकते हैं, इधर लिखूंगा की एक्सटेंशन। बाद में फिर आपने स्प्लिट मेथड के बारे में जानते रहोगे, जो कि मैंने बहुत स्टार्टिंग में वीडियो में बता दिया था। स्प्लिट मेथड क्या होता है, किसी भी दो चीज़ को स्प्लिट करने के लिए स्प्लिट मेथड को यूज़ करते हैं। अब मुझे इसके अंदर से जो आप देख सकते हो ऑडियो और अंडरस्कोर लिखा हुआ है, तो मुझे ऑडियो को स्प्लिट करना, मुझे ऑडियो ही चाहिए, आगे का मुझे ये एक्सटेंशन नहीं चाहिए। तो इधर मैं स्प्लिट किसके थ्रू करूँगा, जो कि अंडरस्कोर के थ्रू स्प्लिट कर दूंगा। तो ये हमारा जो कि स्प्लिट हो गया। अब ये स्प्लिट होने के बाद में फिर मुझे ऑडियो फोल्डर नाम से फाइल क्रिएट करना है, तो वो कैसे क्रिएट करोगे, तो इधर जो कि स्प्लिट करने के बाद मैं जीरो पोजीशन पे बता दूंगा लिस्ट का, और उसके बाद में इधर मैं लिखूंगा प्लस, प्लस लिखने के बाद में मुझे आगे जो कि ऑडियो फोल्डर रहना चाहिए, तो ऑडियो और उसके बाद में एक स्पेस मारूंगा, ऑडियो और बीच में स्पेस रहना चाहिए, बाद में फोल्डर रहना चाहिए। तो इधर मैं लिखूंगा फोल्डर। ये मैंने देख सकते हो जैसे कि हमारा फोल्डर का नाम इस फोल्डर के नाम के अंदर आ गया। अब इसके बाद में फिर मुझे पाथ भी बताना पड़ेगा, तो फोल्डर का पाथ किधर क्रिएट करना है, तो इधर मैं लिखूंगा फोल्डर पाथ्स। तो ये फोल्डर पाथ के नाम से मैंने ये एक वेरिएबल क्रिएट कर लिया। उसके बाद में फिर मुझे पाथ फाइंड करने के लिए ओ एस डॉट पाथ जो कि हमें इनबिल्ट मिल जाता है। उसके बाद में डॉट जॉइन को यूज़ करके, जॉइन को यूज़ करने के बाद में इधर जो कि मैं लगाऊंगा पैरेंथेसिस, पैरेंथेसिस लगाने के बाद में इधर मैं जो कि लिखूंगा जो हम पाथ एंटर कर रहे हैं वो वाला पाथ मैं इधर लिखूंगा। तो इधर मैं लिखूंगा एंटर पाथ, एंटर पाथ लिखने के बाद में फिर वापस से मैं लगाऊंगा कॉमा, कॉमा लगाने के बाद में एक हमारा लिखेंगे जो फोल्डर का नाम, ये मैंने फोल्डर नेम लिख दिया। तो आप देख सकते हो ये हमारा पाथ भी मिल गया, फोल्डर का नाम भी मिल गया। तो इस पाथ के अंदर हमारा फोल्डर क्रिएट करना है। अब हमें जो कि क्रिएट करना पड़ेगा। अब वो क्रिएट कैसे करना बहुत ही सिंपल है। इधर जो कि O S dot M K D R जो कि मैंने ऑलरेडी लास्ट वीडियो में बताया, मेक डायरेक्टरी को यूज़ करते हैं हम कोई भी फोल्डर को क्रिएट करने के लिए। तो आप देख सकते हो हमें फोल्डर का नाम मिल गया, पाथ मिल गया। तो इधर मैं लिख दूंगा फोल्डर पाथ करके। तो आप देख सकते हो जो मैंने फोल्डर पाथ को यूज़ किया तो ये हमारा एक फोल्डर क्रिएट कर देगा। ये क्या नाम से फोल्डर क्रिएट करेगा, ऑडियो फोल्डर के नाम से क्रिएट करेगा। ये फॉर लूप चलेगा, सबसे पहला ऑडियो फोल्डर के नाम से क्रिएट करेगा, बाद में डॉक्यूमेंट फोल्डर के नाम से, बाद में वीडियोस फोल्डर के नाम से। तो ये हमारा फोल्डर क्रिएट हो गया। अब हमें एक एक फोल्डर के अंदर जो भी फाइल है, इस फोल्डर के अंदर जितने भी फाइल है सभी को ऑडियो की फाइल ऑडियो के अंदर डालना है, वीडियो की फाइल वीडियो के अंदर डालना है, और आप देख सकते हो जैसे डॉक्यूमेंट की फाइल है डॉक्यूमेंट के अंदर डालना है। तो इसके लिए हम इस फंक्शन को भी यूज़ करेंगे और इधर कुछ कंडीशन भी लगाएंगे, तो दोनों चीज़ को हम यूज़ करेंगे। तो इधर मैं लिखूंगा फॉर, जो जो फाइल है वो फाइल के लिए मैं लिख देता हूँ फॉर एग्जाम्पल फाइल्स, ये मैं फाइल्स लिख देता हूँ। फाइल्स लिखने के बाद में फिर मैं इधर लिखता हूँ इन, और ये मुझे कहाँ से फाइंड करना है, तो ये देख सकते हो ये हमारा फंक्शन हमने क्रिएट किया, ये हमारे अलग अलग फाइल को फाइंड करके दे देगा जो कि ऑलरेडी हमने क्रिएट किया हुआ है। तो इसी फंक्शन को हम यूज़ कर लेंगे। तो इधर मैं लिखूंगा सेपरेट फाइल, सेपरेट फाइल के बाद में फिर इधर मैं बताऊंगा फोल्डर पाथ। तो जो हमारा एंटर यूजर पाथ करेगा वो पाथ मुझे बताना पड़ेगा। तो इधर मैं लिखूंगा एंटर पाथ, एंटर पाथ के बाद में फिर मैं वापस से कॉमा लगाऊंगा, कॉमा लगाने के बाद में फिर वैल्यू एक्सटेंशन टूपल को यूज़ करेंगे। तो इधर मैं लिखूंगा वैल्यू एक्सटेंशन टूपल। तो ये पाथ, जो पाथ हम एंटर करेंगे इसके अंदर जो एक्सटेंशन है वो सबसे पहला फाइंड करेगा। जो आप देख सकते हो ये एक्सटेंशन है, ये एक्सटेंशन है, वो सबसे पहला फाइंड करेगा जो कि हमारा इस फाइल के अंदर आ जाएगा। तो वो फाइल मतलब एक एक आएगी। इसके बाद में हमें इसके अंदर से सेपरेट करने और जो हमने फोल्डर क्रिएट किया है, जैसे ऑडियो फोल्डर नाम से फोल्डर क्रिएट किया है, इसके अंदर डालना है। तो अब वो कैसे करेंगे, तो इसके लिए हम लिखेंगे फाइल पाथ करके एक जो कि वेरिएबल क्रिएट कर लेंगे, उसके बाद में इक्वल टू लगाएंगे। इधर हम O S dot path dot join को क्लिक करेंगे। जॉइन जो कि जॉइन हमारा क्या करता है कि हमारा दो पाथ रहते हैं उसको ऐड करने के लिए, जैसे कि हमारा एक तो फोल्डर पाथ मिल गया, उसके बाद में हमारा कौन सा आइटम है वो आना हमें फाइंड करना है। तो इधर जो कि हमने एंटर पाथ जो हमने क्रिएट किया हुआ उसके बाद में कॉमा, कॉमा लगाने के बाद में फिर हमारा आइटम, अब हमारा जो कि फाइल है वो फाइल को मुझे इसके साथ में ज्वाइन कर देना है। तो ये फाइल्स नाम का ये फाइल है, ये ज्वाइन कर दिया। तो इधर आप देख सकते हो इधर आपको जो फाइल है वो फाइल सबसे पहला मिल गया। अब इसके बाद में उसे मुझे मूव कर देना, तो ऑडियो के फाइल के अंदर तो मुझे ऑडियो के फाइल के अंदर उसे मूव करना है। तो अब वो कैसे पता चलेगा कि वो ऑडियो के फाइल के अंदर वो फाइल है जो ऑडियो के फाइल के अंदर जाएगा। तो इसके लिए हम इधर एक कंडीशन लगाएंगे, तो इधर लिखेंगे फाइल न्यू पाथ्स नाम से, और इसके बाद में फिर इधर लिखूंगा OS डॉट पाथ और डॉट, उसके बाद में वापस से ज्वाइन, ज्वाइन के बाद में पैरेंथेसिस, पैरेंथेसिस लगाने के बाद में फिर इधर मैं बताऊंगा फोल्डर। तो आप देख सकते हो इधर मैंने फोल्डर क्रिएट किया हुआ, तो इधर मैं आपको बताना पड़ेगा फोल्डर पाथ्स। तो ये मैंने फोल्डर पाथ्स बता दिया। बाद में फिर इसके साथ में क्या ज्वाइन करा देना है, हमारे फाइल्स को ज्वाइन करा देना है। तो आप देख सकते हो इधर जो फाइल एक एक करके फाइंड कर रहा है तो उस फाइल को ज्वाइन करा देना है। इधर मैं फाइल्स लिखता हूँ और उसके बाद में फिर मैं कॉलम लगाता हूँ। कॉलम लगाने के बाद में इधर हम यूज़ करके शटल मूव्स को, तो वो बहुत ही सिंपल है, सॉरी इधर कॉलम नहीं लगाना था। अब इधर हम यूज़ करके हमारे शटल्स को, शटल्स मॉड्यूल्स को जो हमारे यूज़ करते हैं कि कोई भी फाइल को मूव करने के लिए, कॉपी करने के लिए, उसके रीनेम करने के लिए, तो इधर हम शटल मॉड्यूल्स को यूज़ करके, तो इधर हम लिखूंगा शटल्स और उसके बाद में डॉट और इसके बाद में मूव, मूव के बाद में हम पैरेंथेसिस लगाएंगे। अब हमें किसे मूव करना है, तो आपको थोड़ा कंफ्यूजन लगता रहेगा, तो मैं आपको और भी बेहतर तरीके से एक बार समझा दूंगा, एक्सप्लेन कर लूंगा। तो आप देख सकते हो अब हमने इधर सबसे पहला हमें कौन सा जो फाइल है वो फाइल मिल गई। फॉर एग्जाम्पल मुझे ऑडियो की फाइल मिल गई है, तो इस फाइल को मुझे मूव करना है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो इधर मैं आपको फोल्डर के अंदर दिखाता हूँ। तो फॉर एग्जांपल सबसे पहले इसे वीडियो की फाइल मिल गई, तो फोल्डर तो हमने क्रिएट कर लिया। इधर आप देख सकते हो ये ऊपर के कोड में हमने फोल्डर क्रिएट कर लिया है, इसके अंदर वीडियो के फोल्डर, ऑडियो के फोल्डर और क्या बोलते हैं अपने डॉक्यूमेंट के फोल्डर, वो सारे क्रिएट हो गए। अब एक एक फाइल को एक्सेस करना है। तो सबसे पहले इसे वीडियो की फाइल मिल गई, ये वाली आप देख सकते हो ये वाली वीडियो की फाइल मिल गई, इस फाइल पाथ के अंदर मैंने जो कि एक्सेस करा दिया। और उसके बाद में फाइल न्यू पाथ ये क्या कर रहा है, ये हमारा फाइंड कर रहा है फोल्डर पाथ को जो एक्सटेंशन हमारा अवेलेबल है। तो इधर आप देख सकते हो इधर ये फाइल न्यू पाथ के अंदर जो वीडियो की फाइल है वो पास हो जाएगी, जो कि वीडियो फोल्डर के अंदर जो वीडियो की फाइल है वो चली जाएगी। तो इसी तरह सभी फाइल मूव हो जाएगी। तो इधर मैं लिखता हूँ सबसे पहला हमारा फाइल का नाम, ये फाइल पाथ, उसके बाद में फिर मैं कॉमा लगाता हूँ। कॉमा लगाने के बाद में हमारा जो फोल्डर का नाम है, तो जो जो फाइल मूव होएगी उसके बाद में इधर मैं लिखता हूँ फाइल न्यू पाथ। तो आप देख सकते हो ये दोनों मैंने लिख दिया है। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ। तो रन करूँगा तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा। इधर मैं पहले कोड को क्लियर कर देता हूँ और इधर मैं आपको दिखा देता हूँ, देख सकते हो ये फाइल आपको कुछ इस तरह को देखने को मिल रही है और इसे मैं थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ। तो इधर आप देख सकते हो ये सारी मेरे जो कि फाइल है और इधर मैं एंटर मारूंगा तो वैसे हमारा रन हो जाएगा। तो इसको कोड को मैं सेव कर देता हूँ और इधर मैं जैसे एंटर मारूंगा तो ये देख सकते हो जैसे मैंने एंटर मारा अब हमारा पाथ पूछ रहे तो अभी देख सकते हो ये मैंने कॉपी किया, इसे मैं पेस्ट किया। अब मैं एंटर मारता हूँ तो देख सकते हो हमारा सक्सेसफुली रन हो गया और जितने भी फाइल थे वो सभी के सेपरेट सेपरेट फोल्डर क्रिएट हो गए और ये हमारा जो कि आउटपुट में हमारा ये प्रिंट हो गया। तो इस तरह आप देख सकते हो क्रिएट कर सकते हो फोल्डर के जितने भी पाथ। तो आपको मैं एक बार वापस से करके दिखा देता हूँ, जितने भी फाइल है सारे को एक्स करता हूँ, कंट्रोल एक्स करता हूँ, इधर मैं पेस्ट करता हूँ और उसके बाद में डॉक्यूमेंट का फाइल है। तो इधर देख सकते हो जैसे कि मैंने फिर से फोल्डर को डिलीट कर दिया और सारे फाइल को मैंने बाहर निकाल दिया। इधर से मैं थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ जिससे आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आएगा, नहीं तो फिर कंफ्यूजन हो जाएगा। तो इधर जैसे कि मैं अभी इसको एंटर करता हूँ, इसे मैं एंटर मारता हूँ, तो जैसे मैं एंटर मारूंगा तो आप देख सकते हो एंटर पाथ करके हमें पूछ लिया गया। तो अब मैं इस पाथ को कॉपी करता हूँ और पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद मैं फिर से एंटर मारता हूँ। तो जैसे मैं एंटर मारूंगा तो आप देख सकते हो ऊपर फोल्डर के अंदर चेंजेस देखने को मिल जाएगा और इधर सॉरी ऑडियो का फोल्डर है, ऑडियो के फोल्डर के अंदर जितने भी ऑडियो के फाइल है वो सारी चले गई, डॉक्यूमेंट का फोल्डर के अंदर डॉक्यूमेंट के और वीडियो के अंदर वीडियो के चले गए। तो ये आपको आई समझ में आ गया रहेगा। और इसको मैं फिर से बड़ा कर देता हूँ, ये मैंने इसको मैंने इधर तक बड़ा कर दिया। वो आपको नहीं समझ में आया तो इसे आप प्रैक्टिस करोगे तो और भी बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। और एक बार मैं आपको फिर से कोड एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो जैसे आप देखते हो यहाँ तक आप समझ गए हो कि यहाँ तक हमने क्या किया है, ये देख सकते हो ये वाला कोड हमने फोल्डर क्रिएट किया है, एक एक फोल्डर क्रिएट किया है। आप देखते हो ये मेकर डायरेक्टरी यूज़ करके ऑडियो फोल्डर वीडियो फोल्डर ये क्रिएट किया। अब इसके बाद में फिर आप देख सकते हो for file in separate file, तो इधर फॉर फाइल, फॉर फाइल क्या है, तो सबसे पहला हमारा एक एक फाइल को लेगा। तो कैसे लेगा, इधर हमने एक फंक्शन क्रिएट किया हुआ ऑलरेडी। इस फंक्शन के थ्रू हमारा क्या हो रहा था, हमारे लिस्ट के अंदर जितने भी फाइल थे वो सारे के सारे प्रिंट हो रहे थे। तो इधर मैं आपको दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हो जैसे कि वीडियो ऑडियो के फाइल या ऑडियो के फाइल सारे के सारे लिस्ट के अंदर आ रहे थे। तो इस तरह एक एक फाइल को ये एक्सेस करेगा। एक्सेस करने के बाद में फाइल पाथ, तो सबसे पहला अब हमें फाइल का पाथ भी चेंज करना पड़ेगा ना, क्योंकि देख सकते हो जैसे कि ये ऑडियो के अंदर जाएगा तो ये वाला पाथ आ जाएगा, तो ये वाला पाथ हमें बताना पड़ेगा। तो फाइल पाथ, तो O S dot path dot join enter path, तो जो हमने पाथ एंटर किया है, हमने कौन सा पाथ एंटर किया है, अभी हमने ये वाला पाथ एंटर किया है, ये पाथ को कॉपी कर लेगा। कॉपी करने के बाद में मतलब ये वाला एक इसे एंटर पाथ मिल गया। इसके बाद में फाइल्स, तो फाइल कौन सा फाइल का,
उसके बाद फाइल का नाम कौन सा?
मैं आपको ये दिखा देता हूँ, ये इसके अंदर चले जाऊंगा तो ये हमारा ऑडियो फोल्डर, तो ये हमारा फाइल का नाम आ जाएगा। तो इस तरह मतलब सबसे पहला हमारा ये देखो यहाँ तक पाथ आएगा, देख सकते हो पाइथन वीडियो तक, बाद में फिर ऑडियो फोल्डर ये आ जाएगा। तो ये हमने पाथ बता दिया, इधर ये मैंने पाथ बता दिया। उसके बाद फाइल न्यू पाथ, तो इधर मैंने न्यू पाथ को क्यों यूज़ किया है, क्योंकि हमें कौन से फोल्डर के अंदर ऐड करना है, तो ये मुझे ऑडियो का फाइल है तो ऑडियो के फोल्डर के अंदर ऐड करना है, क्योंकि हम इस फंक्शन के थ्रू हमारे फाइल को सेपरेट कर ले रहे हैं, ऑडियो का सेपरेट कर ले, बाद में ऑडियो के फोल्डर के अंदर ऑडियो के फाइल, बाद में वीडियो के अंदर वीडियो का, डॉक्यूमेंट के अंदर डॉक्यूमेंट का। तो इसके बाद में ये सर्च करेगा कि हमारा कौन सा फोल्डर के अंदर ऐड करना है, ऑडियो के फोल्डर के अंदर ऐड करना है। तो ये हमारा ऑडियो का फोल्डर का मिल गया। अब इसके बाद में शटल डॉट मूव, तो सबसे पहला हमारा फाइल, तो सबसे पहला हमारा कौन सा फाइल है, इधर मैं आपको दिखा देता हूँ। ये फॉर एग्जांपल ये वीडियो का फाइल है, ये वीडियो का फाइल आ गया। उसके बाद इसे कहाँ मूव करना है, जो हमारा ऑडियो को फोल्डर है इसके अंदर मूव करना है, इसके अंदर ये मूव हो जाएगा। और देख सकते हो ये हमने फाइल न्यू पाथ वाला है, ये मूव हो जाएगा। और आप देख सकते हो जितने भी इसी तरफ जितने भी फाइल है, वीडियो के फाइल है, डॉक्यूमेंट के फाइल है, वो सारे के सारे मूव हो जाएंगे। तो इस तरह ये कोड रन करेगा। तो आप आपको समझ में आएगा, इससे प्रैक्टिस करोगे तो और भी बेहतर तरीके से समझ में आएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम जी आई स्टार्ट करेंगे, तो जी आई के बारे में मैं कुछ सॉफ्टवेयर वगैरह क्रिएट करके आपको दिखाऊंगा छोटे मोटे, तो जिससे आपको बेहतर तरीके से पाइथन के बारे में पता चलेगा। तो इसका सोर्स कोड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नेक्स्ट वीडियो की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो thank you so much watching this video.